सिदाज जेशु गांदनगर कातेजा रितंगडकरी हालबा संबोधन करी रहाचु आज का ये देन हिंदुस्तान के एक्टोमवेल इंडस्ट्री के इतिहास का बहुत महतो पुर्ण धीन है आप सब को पता है कि हमारे देश में सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाली, सबसे ज़्यादा गवर्मेंट को टैक्स देने वाली और सबसे ज़्यादा हमारे देश को एक्सपोर्ट को बढ़ाने वाली अगर कोई इंडस्ट्री है तो वह इंडस्ट्री है और इस इंडस्ट्री का और विकास हो और आत्म निर्वर भारत में भारत के निर्माण में हम जो नई नीतियों के साथ इस देश को आर्थिक को में का बहुत महत्वपुर्णा है और इसी लिए हमने 2015 से इस पॉलिसी पर अध्यान शुरू किया और आज मुझे खुशी है यहादरनीय प्रधान मंत्री जी के द्वारा इसका रारंबवी होने जा रहा है हमने महत्वपुर्णा निर्णे लिया क्योंकि पैरिस में प्र देश की इतिहास के तीन महत्वपुर्णा पीलर है एक है इथिक्स, एकोनोमी, एकोलोजी और इंवार्मेंट के एक शेत्र में हमारे सभी विभागों ने मिलकर हमने यह निर्णे किया कि जो पॉलुशन के नॉम्स थे बीए स्पोर उसको अमने बीए सिक्स पॉलुशन इसके बारे में काफी रिजर्वेशन था पेट्रूलियम कंपनी ने बहुत अच्छा कॉपरेशन किया और आज हमने बीए सिक्स के पॉलुशन नॉम्स को बहुत यशिश्वी रूप से उसके उसके उपर अमल किया है पॉलुशन के साथ साथ वेहिकल का फिटनेस, लेयर बैक्स है वो मेंडिटरी की है ताकि हम लोगों की जान बचा सके हमारी एक सबसे बड़ी समस्य यह थी कि भारत में करीब एक करोड़ ऐसी गाड़िया थी जो बिना वैलिट फिटनेस के साथ फिटनेस के बिना चल रही थी उसके कारण प्रदूशन भी बढ़ रहा थ और फ्यूइल में भी काफी खर्चा हो रहा था क्योंकि उसमें फ्यूइल इफिशेंसी नहीं थी और सेप्टी के दुष्टी से भी अपने नौम्स वो पूरी नहीं कर रही थी और इसलिए स्वाबावी कुरुप से स्क्रैपिंग पॉलिसी की सुरुवात उसी विचारों स और रोड शिफ्टी के लिए वो एक जोखिंग के रूप में हमारे सामने निश्चित रुप से पुराने वानों को लेकर एक समस्या भी है हमारा एक्टोमेल सेक्टर बहुत मत उपना है एक्टोमेल सेक्टर का खुल टर्नावर साड़े साथ लाग करोड का है इस इंडस्री से लगबग 3.7 करोड लोगों को डायरेक्ली या इंडायरेक्ली रोजगार मिला है ऑटो इंडस्री का खुल एक्सपोर्ट साड़े तिन लाग करोड का है और कोवीड महामारी के बावजुद भी पैसेंजर वेहिकल सेग्मेंट की खुल रिकवरी प्री कोवीड के मुकाब इस यही रखा गया है एज नहीं और इसलिए फिटनेस यह क्राइट्रिया रखने के कारण हम देजबर में डिस्टिक लेवल पर पीपी मोड में हम फिटनेस सेंटर के भी निर्मान करने वाले कारे को प्रोचाइब कर रहे हैं एस से केवल बढ़ती हुई अगर बढ़ा तो उसमें केवल हमने भी रजिस्ट्रेशन फी और फिटनेस सर्टिफिकेट फी जो है वो लागो की है यह पॉलिशी सब स्टेक होल्डर के लिए फायदे बंद है और सब के लिए इसकी उपयोब भी होगा इसका कारण यह है कि मैनिफेक्टिरिंग सेक्टर में इससे कारण तील रबर प्लास्टिक यह सब इसमें से वेस्ट के रूप में निकलेगा और जिससे हमारी कॉस्टिंग भी कम होगी और रोजगार की दिर्मिती होगी जो नहीं वहेकल आएगी वह रोड़ सेप्टी के नौंस पूरे करने के कारण हम जनता का रक्षन भी कर सकेंगे और र हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा गवर्मेंट को भी फाइदा होगा टैक्स रिवेन्यू भी बढ़ेगा और रोजगार भी निर्माट होगा तो निश्चित रुप से यह विन-विन पॉलिशी सभी स्टेकोल्डर्स के लिए हैं स्ट्राप मट्रियल से जो इंडस्ट्री मे सस्ते दाम में रोव मेट्रियल राप्त होगा इसके कारण स्वावय रुप से आप सब को पताए कि हम अलिमनियम कॉपर इंपोर्ट करते हैं और इसलिए जब हमारे देश में यह वेस्ट हमको मेटल वेस्ट मिलेगी तो इसके कारण निश्चित रुप से हमारा इंपोर्ट कम होगा कॉपर अलिमनियम स्टील रबर एंड प्लास्टिक निश्चित रुप से यह हमारे लिए उपलग्द होगा अगर नीमेत रुप से स्क्रैपिंग की जाए तो करीब 99 परसेंट अब इसके रिकवरी हो सकती है और जिससे रौ मेट्रियल के कारण कॉस्ट में रौ अनुमान है मुझे विश्वास है कि इससे कंपोनेंट सस्ते बनेंगे और जिसके वजह से इंटरनेशनल मार्केट में कॉम्पुटेटरनेस हमारा पढ़ेगा और क्वालिटी में उर्द्धी होगी जिससे एटो मेल का सेल्स भी बढ़ेगा अनुमान है कि बढ़े हुए से इसकी वजह से बारस सरकार को जीएस्टी में लगबग 30-40,000 करोड रुपे का फाइदा होगा और स्टेट गवर्मेंट को उनके जीएस्टी में भी करीब 30-40,000 करोड रुपे का फाइदा होगा डिपॉजिट सर्टिपिकेट के आधार पर नए वान खरीदने के लिए 5% की छूट भी मिलेगी इसका भी अनुरोद हमने कमपनियों उसको किया है रेजिस्टेशन फीज और रोड टैक्स में भी भारी छूट मिलेगी जो उस गाड़ी को स्क्रैप करेंगे गाड़ी की स्क्रैप मेलों भी कम से कम 4-7% तक आएगी और उसके का भी जो इंकम है वो भी निश्चित रुप से इससे मिलेगा जो डारेक्ट इंप्लॉइमेंट इसके करन मिलने वाली है उसमें स्क्रैपिंग सेंटर्स अटोमेटिक फिटनेस सेंटर्स इसकी वजह से करीब 10,000 करोड की अतिरिक्त इंवेस्टमेंट इस चेत्र में आएगी और करीब 50,000 लोगों को डारेक्ट इंप्लॉइमेंट मिलने की संभावना है स्क्रैपिंग सेंटर्स में जो मशनरी और इक्रूपमेंट लगेंगे उसमें निश्चित रुप से प्राइमेरी क्रेट्रिया यही है कि मैक्जिमम रिकोवरी औफ रॉव मट्रियल कैसे हो जाए बाद में इसको प्राइब और जापान इस देशों ने इसमें काफी अच्छा काम किया है और उनने उनके सिस्टम का भी अध्यान करके अमने पॉलिसी में उन सब बातों को हमने स्विकर किया है हमारा लक्ष है कि किसी भी गाड़ी को स्क्रैप करवाने के लिए गाड़ी को कम से कम 150 से 200 किल अब और आ एक्टोबेकर Sc evalu और यह पीपी मोड मेंकरने की हमारी अध्यास LET यह भी निच्षजर्प सेइसमें में इनवेस्मेंट आएगी जो स्क्राइब में जैसे इलिमेंट से सश्कराइब करें में तकि विल उनने रसे काम आएगी जो भंगार स्क्रापिंग इंडस्ट्री को एक इंफॉर्मल सुरूप में है उसको यह पॉलिसी फॉर्मलाइज कर रही है और एक अच्छी बात दुद्रात के लिए महत्व पुर्ण है कि मैं जब शिपिंग मिनिस्टर था तो हमने कांडला पूर्ट का ड्राफ् इस प्रकार से बाग्रा कंटेंडर टाइब उसका पैकिंग करके अगर दो लाग टन का शीप अगर अगर आता है तो उससे और सस्ता रॉम इंपोर्ट करती उसके बजाए यह अगर स्क्रापिंग आएगा तो कांडला में इसमें विशेश लुप से एकोनोमिकली फाइदा ह होगा मैरा अधरनिया मुख्यमंत्री से अनुरोध है कि कांडला में इस प्रकार का इंडस्ट्रियल क्लस्टर अगर होता है तो निश्चित रुप से अठामिटर के ट्राट के कारण दुनिया वर की जो स्क्रैपिंग क्राप मट्रियल है गारिया है वो अगर आएगी तो इ हमें विशेश अनुरोध किया था कि विशेश लुप से अलंग में एक इंटिग्रेटर्टर्स क्रैपिंग हब बनाने का लक्षा है आप सब को पता है कि हमारे जो शिप्स है जो पुराने हो जाते हैं उसका स्क्रैपिंग करने के लिए पूरे बहुत दिनों से अन्यक सालो से वहां आते हैं और यह भी बहुत बड़ा बिजिनेस से रोजगार देने वाला है देश की वेल्थ को समुर्द्ध करने वाला है तो निश्चित रुप से अलंग में भी हमने इंटिग्रेटर्स स्राइपिंग हब बनाने के लिए हमारे तरब से राज्य सरकार के सयोग से ह भारत में पुरे साउथ इस एशिया को हाँ स्क्रैपिंग हब भारत को बनाने का हमारा सपना है बंगलादेश बोतान मायमार माल्दिव नेपाल स्री लंका जैसे देशों की स्क्रैप गाडिया यह जो 18 मिटर का ड्राफ टेक अला पोर्ट में उसका उपयोग करके यहां ला अब ग्रीन हेड्रोजन विशेश प्रदान मंतरी जी ने ग्रीन हेड्रोजन का भी मिशेश जाईर किया है तो फ्यूचिरस्टिक टेक्नोलाजी है उसका उपयोग करके निश्चित रुप से आगे इसका बहुत बड़ा फाइदा होगा और मेरा विश्वास है कि देश की ए करेगी एक्सपोर्ट भी बड़ाएगी वेल्ट भी बड़ेगी रेवनीं भी बड़ेगा और देश हम यह सपना हमने तरह किया है कि पांट साल के अंदर हिंदुस्तान यह आज अल्रेडी हमारे पास सब वर्ल्ड के ब्रैंट्स मारे देश में उपसीत है और हम यह कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान को अट विल मैनिफेक्चरिंग का नंबर वन का वर्ल्ड का मैनिफेक्चरिंग हम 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 हिंदुस्तान को बनाने की कोशिश करेंगे और मेरा विश्वास है कि आतरनिया प्रदान मंत्री जी के मारके दर्शन में और हमारे मिनिस्ट्री के और से वेहिकल में भी काफी डीड लिया है लीथियम आयन बैटरी 86% इंडिया में बनाते हैं ग्रीन हेड्रोजन में भी काफी सब्सक्राइब शुरुआत हुई है तो मेरा विश्वास है कि यह इंडस्ट्री हिंदुस्तान की विकास में हमारी एकोनोमी में एक बहुत बड़ा मिल क पत्तर साबीत होगी है आज इस एतियासिक कारे का शुबारंब आधर निया प्रधान मंत्री जी के द्वारा हो रहा है मैं रुधैसे उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं और आप सबको भी धन्यवाद देते वे अपने बात को समात्त करता हूं नमस्कार